हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania with Ankur में। जैसा कि कल काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने ECGC PO का एग्ज़ाम दिया है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आए कि सर क्वांट और जीए के वजह से थोड़े से कम अटैम्प्ट रह गए हैं और कम ही चांस लग रहा है कि इतने अटैम्प्ट में एग्ज़ाम क्लियर हो पाएगा। देखो दोस्तों, सबसे बड़ी बात क्या है कि ECGC PO में बहुत ही कम वैकेंसी हैं, सिर्फ 75 वैकेंसी हैं। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या कट ऑफ रहेगी। और देखा जाए तो 2022 में जितने भी छोटे छोटे नोटिफिकेशन अभी तक देखने को मिले हैं, UDC हुआ, MTS हुआ, RBI assistant है, SSO है, ECGC PO है, ये सभी एग्ज़ाम्स की तैयारी आपके आने वाले सभी बड़े एग्ज़ाम्स में काम आने वाली है, क्योंकि सभी बड़े एग्ज़ाम्स के नोटिफिकेशन आने बाकी हैं, जिसमें से सबसे बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ibps rrb का एग्ज़ाम। तो जितने भी एग्ज़ाम्स आपने 2022 के दिए हैं तो उससे आपको पता चलेगा कि कितनी तैयारी आपकी हो चुकी है और कितनी तैयारी रह गई है, कौन सा सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें स्कोर नहीं हो पा रहा है, कौन सा टॉपिक ऐसा है जो क्लियर नहीं है, क्या क्या गलतियां आपके 2022 के एग्ज़ाम्स में हुई हैं जिसमें सुधार करना है। क्योंकि देखा जाए तो कुछ ही दिनों के बाद जून के महीने में आपको नोटिफिकेशन RRB का देखने को मिल जाएगा और उसके बाद कितनी जल्दी टाइम निकलेगा और RRB का एग्ज़ाम सामने होगा पता भी नहीं चलेगा। इसलिए अभी आपके पास समय है लगभग 2 महीने का। एक टारगेट सेट कीजिए RRB के एग्ज़ाम के लिए कि हमने उसके पहले जितने भी एग्ज़ाम्स दिए हैं कौन से टॉपिक और सब्जेक्ट ऐसे हैं जो वीक हैं या क्या क्या गलतियां हमारे एग्ज़ाम्स में हुई हैं जिनमें हमें सुधार करना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो पिछले काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स में देखने को मिलता आ रहा है कि क्वांट और जीए दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो मॉडरेट से डिफ़िकल्ट हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इनमें अगर स्कोर अच्छा करना है तो आपको इनमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और अभी समय है, बिल्कुल इन पर आप फोकस कीजिए। और अगर आप RRB के लिए तैयार हो जाओगे ना तो आने वाले सभी बड़े एग्ज़ाम्स में आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी और एग्ज़ाम भी आपके कंटिन्यू क्लियर होंगे। इसलिए RRB पर फोकस कीजिए। बाकी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनकी क्वांट वीक है या अर्थमेटिक वीक है, तो काफ़ी सारे कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं एग्ज़ाम में जिसको हम कम समय में या शॉर्टकट तरीके से कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिस नहीं रहती है तो उसको हम बेसिक तरीके से करते हैं। तो इसी के रिगार्डिंग फ्री ई बुक PDF है जो कि Oliveboard की तरफ से है कि कैसे कम समय में एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर सकें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी आने वाले एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग या कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।